Hello friends, welcome to my channel Truth Of Share Market. So discuss कर लेते हैं about stocks for 15 September 2023। This video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें। स्टार्ट करते हैं with H D F C bank. H D F C bank की बात करें तो देखो आज तो कंप्लीट मार्केट, मार्केट ही साइडवे था। कल भी डिस्कशन हुआ था कि यार इतनी बड़ा मूवमेंट दिया है तो मार्केट में हो सकता है कल पूरे दिन साइडवे रहे। तो आज क्या करा मार्केट ने, यहीं ओपन हुआ, साइडवे रहा एंड क्लोज दे दिया। ठीक है, तो कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल क्या होंगे, 1645 के ऊपर जाता है तो 1651 एंड 1663 एंड 1639 के नीचे आता है तो 1632 एंड देन 1626। ठीक है, तो ये दो लेवल इंपॉर्टेंट होंगे। अगर बात करें एसएल की तो एसएल आपका जो बनेगा दैट इज़ 1640 का आपका एसएल बनेगा फॉर बाइंग साइड, यानी 5 पॉइंट का। और सेलिंग की बात करूं तो 1643 का एसएल बनेगा। ठीक है, तो ये आपके हार्ड एसएल रहेंगे, है ना। अगर मार्केट यहाँ ओपन हो और ऊपर जाने लगे तो हम इस एसएल के साथ एंटर कर सकते हैं, और नीचे जाने लगे तो कैंडल के हाई एज ए एसएल लेके एंटर कर सकते हैं। बात करें गैप अप, देखो 1652 के ऊपर काफ़ी अच्छा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा ना। हम बात करें गैप अप होता है, अगर यहाँ गैप अप होता है और ऊपर जाता है तो हम कैंडल के लो को एसएल लेंगे, और अगर यहाँ टकरा के नीचे आता है तो हम यहाँ एंटर करेंगे और इस टारगेट के लिए। ठीक है, गैप अप होके इस रेंज में वापस आता है तो फिर लोअर रेंज के लिए हम प्ले करेंगे। ठीक है, एसएल क्या होगा तो एसएल इस कैंडल का हाई होगा। अगर ज़्यादा बड़ा हो एसएल तो अवॉइड करना है ट्रेड। सिमिलर वे में गैप डाउन हो, नीचे जाए तो इस टारगेट के लिए, और गैप डाउन हो कि यहाँ टकरा के ऊपर आए तो इस टारगेट के लिए। कभी-कभी क्या होता है कि कैंडल नीचे जाती है <clears throat> कैंडल नीचे जाती है और फिर वापस यहाँ आ जाती है ना, क्लोज ऊपर दे देती है, तो फिर आपको यहाँ आ गई, हम कहाँ के लिए था बियरिश, इस लेवल के नीचे के लिए, तो वापस अगर आ गई तो हमें एग्जिट कर, जैसे इस टाइप की करनी, ये रेड कैंडल देख रहे हैं, वापस आ गई तो हम किसके लिए थे बेरिश, इसके नीचे के लिए, तो हमें ये रेड कैंडल जब क्लोज हुई तो हमें एग्जिट कर लेना। ठीक है, वंस अगेन अगर नीचे जाए, अब, अब ये लेवल नहीं काम करेंगे, अब इसका लो काम करेंगे। ठीक है, इन दोनों के लो के नीचे अगर 30 सेकंड रुकता है तो फिर आप सोच सकते हैं, बट अब यहाँ आ गई तो फिर हम इस लेवल के लिए, है ना, तो थोड़ा सा इन चीज़ों पे भी ध्यान रखना। मानो लाइक अगर आज की बात करें तो जैसे ये कैंडल नीचे क्लोज हुई, ये नीचे गई, ठीक है, नीचे जा रही थी, बट आपने अगर एंट्री करी है इस रेड लाइन पे, वापस अगर आ रही है और कैंडल क्लोज दे रही है यहाँ ऊपर और ऊपर वाली रेंज की साइड आ रही, तो यहाँ पे हमें एसएल लेना है। एसएल यहाँ ज़्यादा भी नहीं होगा क्योंकि इस यही लेवल था एंट्री का।
एंड हमें फिर किसके लिए प्ले करना है, इस लेवल के लिए। तो थोड़ा इन चीज़ों को ध्यान रखोगे तो और आपकी ट्रेडिंग में करेक्शंस होंगे और ट्रेडिंग अच्छी होगी, ठीक है। सो आई होप यहाँ चीज़ें क्लियर होंगी। बात कर लेते हैं नेक्स्ट लेवल की। So that is Axis bank. Axis bank की बात करें तो एक्सिस बैंक काफ़ी बुलिश है। कल जो टारगेट गिवन थे आपके दोनों टारगेट हिट हो गए एंड अभी सॉरी दोनों नहीं, एक टारगेट हिट हो गया। अब बात कर लेते हैं कि लेवल क्या इंपॉर्टेंट होगा। तो जैसे इस कैंडल की बात करें आज, अगर आज तो नहीं, ओके थर्टीन वन आवर की कैंडल से तो फोर्टीन आपका यहाँ कहीं होगा, ठीक है। ये कैंडल आज की ओपन हुई, नीचे आई, लेकिन क्लोज हल्का सा नीचे आई लेवल के ऊपर ही क्लोज दिया, ठीक है, तो ऊपर के टारगेट के लिए, ठीक है। अब कल के लिए अगर one thousand twenty two point five के ऊपर जाता है तो one thousand thirty one point five and one thousand forty two point two four ये आपके टारगेट रहेंगे। नीचे की बात कर लें तो वन थाउजेंड टेन के नीचे आप सेल कर सकते हैं for the target of nine ninety seven and nine eighty five. इसके नीचे अगर जाता है बियरिशनेस होती है तो ये टारगेट ईजीली मिलेंगे। गैप डाउन हो गया, इसको टकराए और यहाँ थोड़ी देर भी रुके यानी तीस सेकंड या चालीस सेकंड तो भी हम सेल कर सकते हैं फॉर दिस टारगेट। बट ये एस एल ज़रूर लेके चलना है ना, ये एस एल ज़रूर लेके चलना है, इसका बॉटम और इन तीनों का टॉप, ठीक है, ये एस एल। ओके, एस एल क्या लेके चलना है, जनरली अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका एस एल बनेगा one zero one eight for buying and one zero one five for selling, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, so that is Reliance. Reliance की बात करें तो रिलायंस ऊपर ओपन हुआ, गैप अप ऊपर के लेवल तक जाने की कोशिश की बट वापस नीचे आई। अगर इस कैंडल के नीचे आ, आ गया ये तो फिर क्या होगा, अब जैसे ये कैंडल भी इसके नीचे आई होगी, है ना, यहाँ आई ऊपर तक गई। अब अगर किसी ने इसके नीचे एंट्री ली है, ठीक है, तो अब एस एल ये होगा, तो यहाँ पर तो एंट्री लेनी भी नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि एस एल काफ़ी बड़ा है इसलिए अवॉइड करना चाहिए। बट अगर ये कैंडल इसके अंदर आ गई तो फिर आपको नीचे वाले लेवल तक जाने ये जा सकती है ना। तो अगर बात करें कल के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट होंगे, टू फोर फाइव सेवन के ऊपर जाता है तो two four six seven and two four seven seven ये आपके टारगेट होंगे अपवर्ड डायरेक्शन में। एंड नीचे अगर हम बात करें टू फोर फोर फाइव के नीचे जाता है तो two four three five and two four two five ये टारगेट होंगे डाउनवर्ड डायरेक्शन में। एस एल क्या लेके चलना है, तो एस एल यहाँ पर जो बनेगा that is two four five one आपका बाइंग के लिए एस एल रहेगा। एंड अगर सेलिंग की बात करें तो सेलिंग के लिए टू फोर फाइव टू, ठीक है, so two four five two that is your S L for selling. Structure क्या कह रहा है, देखो इसके ऊपर तो थोड़ी बुलिश मूवमेंट आपको देखने को मिलेगी, है ना, और uh, इसके नीचे आपको बेरिश मूवमेंट देखने को मिलेगी। तो अभी फर्स्ट लेवल तक के लिए ट्रेड इनिशिएट करना। ऊपर की साइड अगर फर्स्ट लेवल तक जा रहा है तो सेकंड लेवल जाने के चांसेस काफ़ी हायर साइड रहेंगे, है ना। नीचे नीचे इस लेवल के नीचे यानी फर्स्ट टारगेट के बाद ही आपको मूवमेंट देखने को मिलेगा। Infosys की बात करें, Infosys ने कल अच्छा मूवमेंट दिया था, आज बिल्कुल कंसोलिडेशन किया है और कंसोलिडेशन करना हमारे लिए अच्छा होता है नेक्स्ट डे के लिए, ठीक है। तो अगर यहाँ पर देखें one five zero nine point five के ऊपर जाता है तो one five two one and one five three nine point five ये आपके टारगेट रहेंगे अपवर्ड डायरेक्शन में। वन फाइव ज़ीरो फाइव आपका एस एल रहेगा and one five zero two point six two के नीचे जाता है तो one four nine three and one four eight three ये आपके टारगेट रहेंगे, ठीक है। यहाँ पर अगर एस एल की बात करूँ तो यहाँ पर one four one five zero six का एस एल रहेगा for selling and one five zero five का एस एल रहेगा फॉर बाइंग। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, so that is S B I. S B I ने क्या करा, सुबह जैसे मार्केट ने मूवमेंट दिया था, बैंक निफ्टी ने छियालीस हज़ार के ऊपर गया था तो सारे ही ऊपर गए एंड फिर नीचे आ गए, उसके बाद कंसोलिडेशन। अब कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट होगा, कल के लिए यही लेवल 598.5 इसके ऊपर जाता है तो हम बाय करेंगे for the target of 604.3 and then 612, ठीक है। नीचे अगर वापस सेलिंग प्रेशर जनरेट होता है तो 594 के नीचे सेल करेंगे for the target of 589 and then 584, ठीक है। यहाँ एसएल की बात करें तो एसएल आपका जो बनेगा that is 596 for buying and selling के लिए आपका एसएल बनेगा 596.5, ठीक है, 596.5। देखो कहीं हो सकता है आपका यानी risk to reward one ratio one हो, किसी में वन रेशो टू हो, किसी में वन रेशो थ्री हो, ठीक है। तो कभी-कभी एस एल बड़े होते हैं तो आप चाहें तो उस चीज़ को अवॉइड कर सकते हैं ना, उस स्टॉक को अवॉइड कर सकते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, so that is Tata motor. Tata motor की बात करें, टाटा मोटर ने वही बुलिश मूवमेंट फिर बेयरिश मूवमेंट, ठीक है, अभी तक कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये six two four point five के नीचे जाता है, six two four, six two four के नीचे जाता है तो आपको थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी, six two zero and maximum six hundred and sixteen. And अगर ऊपर जाता है six hundred twenty eight point five के ऊपर तो six thirty two point five and then six thirty seven, ये टारगेट आपको अपवर्ड डायरेक्शन में देखने को मिलेंगे। एस एल की बात कर लेते हैं, सो एस एल हमें ज़्यादा बड़े नहीं लेने टाटा मोटर्स में। देखो टाटा मोटर्स में जो एस एल हम लेके चलेंगे that is six twenty five point five, यानी डेढ़ पॉइंट का S L in selling direction. And अगर बाइंग की बात करें तो बाइंग के लिए आपका होगा सिक्स ट्वेंटी सेवन, डेढ़ डेढ़ पॉइंट के एस एल लेना, इससे ज़्यादा नहीं लेना है ना, छोटे एस एल थोड़े टारगेट बढ़े, ठीक है। तो that's for Tata Motors. Next बात कर लेते हैं, So that is Adani. Adani अगर जब तक इस लेवल सॉरी 2555 के ऊपर नहीं जाता तब तक कुछ नहीं करना, और 2506 के नीचे नहीं जाता तब तक अवॉइड करना है, ठीक है। हाँ, अगर कोई कैंडल जैसे ये ओपन हुई थी इसी टाइप से कल गैप अप ओपन हो जाए, गैप डाउन ओपन हो जाए, वापस रेंज में आए, तो बस रेंज को प्ले करने की कोशिश करना है ना। रेंज को प्ले करने की कोशिश करना। अगर ऊपर जाए कैंडल नीचे आए तो यहाँ तक, और ये नीचे जाके ऊपर आए तो यहाँ तक, इस टाइप से टारगेट। इसमें जब तक ये आ, कोई बड़ी न्यूज़ नहीं आ जाती, और बड़ी न्यूज़ का मतलब वही यूट्यूब वाली नहीं, आ, बड़ी न्यूज़ का मतलब जो कोर्ट के थ्रू आ रहा है ना, तो बस उन चीज़ों का। बाकी तो डेली अडानी पे हज़ारों न्यूज़ है हमारे पास, है ना। तो अगर 255 इसके ऊपर जाता है तो फिर हम बाय कर सकते हैं for the target of 2588। अब मैं बोल रहा हूँ इसके ऊपर, तो कभी क्या होता है यहाँ खुला तो हम बाय कर लेते हैं, तो उन चीज़ों को अवॉइड करना है ना। अब मानो यहाँ पर खुला ऊपर गया, हमने बाय कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है, बट ये हमारा एसएल भी था, और एसएल लेके हमें क्या करना था, सेल भी करना था, क्योंकि ये वापस इस रेंज में आ गया इस टारगेट के लिए, तो काफ़ी बड़े टारगेट भी मिलते हैं। छोटा सा एसएल दिया और बड़ा सा टारगेट ले लिया। हम क्या करते हैं, हम ये भी करते हैं कि एसएल तो ले लिया, दोबारा री एंटर करने की हिम्मत नहीं होती। क्यों? क्योंकि हमने कैलकुलेशन नहीं कर रखी कि हाँ लॉस कितना हो जाएगा। तो जब हमें पता है कि यार हमारा अगर वन लाख का कैपिटल है और अगर उसमें लॉस अगर इस, इस ट्रेड में हमें मान लो डेढ़ हज़ार रुपये का हो गया है ना, एंड दूसरी ट्रेड लेता तो भी मुझे कैलकुलेशन क्लियर होनी चाहिए इसका टॉप कितना है, तो मेरा लॉस हो जाएगा दो हज़ार रुपये। तो यहाँ डेढ़, यहाँ दो, तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार का लॉस। बट अगर दूसरी ले लेते तो शायद सात आठ हज़ार रुपये का बेनिफिट भी हो जाता, ठीक है। तो इस वे में आपको ये एस एल क्लियर होंगे कि हाँ मेरा मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता है, उस हिसाब से मेरी क्वांटिटी फिक्स होती है, ठीक है। अब एक लाख के कैपिटल पे मैं इतना क्वांटिटी नहीं ले सकता कि मेरा लॉस पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार हो जाए, है ना। तो उन चीज़ों का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्वांटिटी उस हिसाब से लेके चलनी है कि लॉस मेरा छोटा हो, है ना। और टारगेट अगर आप सात आठ हज़ार बन जाएंगे, जब एस एल इस एस एल में डेढ़ हज़ार गया तो टारगेट के हिसाब से आपके सात आठ हज़ार ईजिली बन जाएंगे। तो इसमें में आप प्लान कर सकते हैं। आ, अब बात करें कि अडानी का व्यू जब तक देखो इसके ऊपर है तब तक कोई दिक्कत नहीं है, है ना। इवन टू फोर सेवन थ्री, ये टू फोर सेवन टू लेके चलना, ये आपका एस एल होना चाहिए। इसके नीचे अगर दो मिनट भी रुकता है तो चाहे आपकी लॉन्ग पोजीशन है आप एग्जिट कर सकते हैं, ठीक है। अब नीचे गया, हमने यहाँ एग्जिट कर लिया और ऊपर आए तो हमें फिर वापस री एंटर भी करना पड़ेगा। अब सेम कैंडल में नहीं, यानी मानो नीचे गया कंसोलिडेशन करके ऊपर आया तो हमें दोबारा यहाँ री एंटर करना पड़ेगा फॉर दिस टारगेट, ठीक है। जो लॉन्ग व्यू रख रहे हैं ना, जिनको दस पंद्रह दिन का व्यू, तो उस हिसाब से आई होप चीज़ें क्लियर होंगी। अगर क्लियर हैं तो please like and comment. Thank you.